के लोगों को, सोए हुए लोगों को जगा रहा है, हिंदुस्तान के लोगों को अंधभक्ति से उठा रहा है। हाय दोस्तों, welcome back to my new video. कैसे हो आप सभी? मैं आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों आज मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। खुशी इस बात की कि भारत के अंदर सोई हुई जनता को, कि जो लोग भारत के अंदर सोए हुए हैं उनको, जनता को, उन लोगों को जागरूक करने के लिए एक हिंदुस्तान के अंदर पहले मसीहा पैदा हुआ था और वही मसीहा जर्मनी में जाकर के रह रहा है, लेकिन वह मसीहा अभी भी जर्मनी से अपने वीडियो के थ्रू हिंदुस्तान के लोगों को जागरूक कर रहा है, हिंदुस्तान के लोगों को, सोए हुए लोगों को जगा रहा है, हिंदुस्तान के लोगों को अंधभक्ति से उठा रहा है, उनको बता रहा है, अपने अधिकार बता रहा है, उनको सरकार के नीति निर्देशक बता रहा है, सरकार ने आपके लिए क्या-क्या काम किए हैं वो बता रहा है। तो ऐसे व्यक्ति माननीय श्री ध्रुव राठी जी को मेरा नमस्कार। और मैं ध्रुव राठी जी आपसे हमेशा प्रेरित हुआ हूँ और मैंने आपके काफ़ी सारे वीडियो भी देखे हैं, लेकिन आपके वीडियो में मुझे कभी भी और किसी भी प्रकार की एक भी कोई भी गलती नहीं मिली है। आपने अपने वीडियो में वही बताया है जो कि फैक्ट है और वही सही है, वरना हिंदुस्तान के अंदर, पूरे विश्व के अंदर यूट्यूब पर वीडियो बनाने वाले तो काफ़ी लोग हैं, लेकिन शायद ही आप जैसी सटीक और फैक्ट जानकारी सिर्फ एक दो लोग ही दे पाते हैं। तो माननीय श्री ध्रुव राठी जी, आपने इस हिंदुस्तान में लोकसभा चुनाव से पहले अपने वीडियो के माध्यम से वह काम किया है जो कि शायद इस जन्म में या इस कलयुग में तो कोई नहीं कर सकता मेरे हिसाब से सर, क्योंकि आपने लोकसभा चुनाव से पहले बताया कि आपके क्या-क्या अधिकार हैं, आपके नेता ने आपके इस देश में क्या-क्या किया है, आपको इस देश में क्या उठकर करना चाहिए, आपके आपके नेता ने क्या आपके लिए कुछ किया है या सिर्फ डींगे हाँकते रहते हैं आपके नेता। वह चीज़ यदि किसी व्यक्ति ने बताई है तो सर वह हैं आप माननीय श्री ध्रुव राठी जी। भले ही आज हिंदुस्तान के अंदर विपक्ष की सरकार नहीं बन पाई है, यानी कि इंडिया की सरकार नहीं बन पाई है, लेकिन फिर भी कोई बात का गम नहीं सर। लेकिन गर्व हमें इस बात का रहेगा सर कि आपने और हिंदुस्तान के काफ़ी सारे लोगों ने अपनी जी जान लगा दी थी इस बार के लोकसभा चुनाव में, और ऐसे व्यक्ति को चुनकर लाना चाहते थे हिंदुस्तान की जनता जो कि इस हिंदुस्तान के लिए कुछ करे, इस हिंदुस्तान को इन वर्ल्ड लेवल पर पहचान दिलवाए।
लेकिन फिर भी सर हिंदुस्तान के लोग काफ़ी निराश हुए हैं। लेकिन हमें फिर भी गर्व है हमें इस बात पर कि अब एनडीए की सरकार उतनी मजबूत नहीं है जितनी कि पहले है, जो कि भारत के संविधान को ही बदलना चाहती थी। लेकिन अब वो, वो ऐसी कोई भी कदम नहीं उठा पाएगी, क्योंकि अब सर विपक्ष मजबूत है। इंडिया हार गई तो क्या हुआ, लेकिन विपक्ष तो मजबूत है। क्योंकि सर अब की बार विपक्ष में ऐसी ऐसी मजबूत लोग हैं जो कि यदि संसद में बोलेंगे तो ऐसा लगेगा जैसे कि कोई शेर दहाड़ रहा है। और संविधान जैसी तथा भारत की अन्य संपत्ति की ओर सरकार की आंख भी नहीं उठ सकती, क्योंकि अब की बार सर विपक्ष मजबूत है। और भारत के लोगों ने भारत को उठाने के लिए तथा संविधान को बचाने के लिए, अन्य शक्तियों को बचाने के लिए, भारत की को, इस भारत को बचाने के लिए काफ़ी सारे लोगों ने अपनी जी, जी जान लगा दी थी। लेकिन सर अब की बार काफ़ी सारे लोगों को दुख भी हुआ था। और फिर भी मैं कहता हूँ कि सर यदि आप जैसे लोग यदि इस भारत के साथ हैं तो इस भारत का कोई भी कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता सर। और आप हमेशा इस भारत के लोगों का और भारत का साथ देना, अन्यथा सर, क्योंकि इस भारत के लोग जर्मनी से ज़्यादा आपको इस हिंदुस्तान में प्यार करते हैं और हमेशा करते रहेंगे सर। क्योंकि सर अब की बार भारत के लोगों ने अपनी जी जान लगा दी थी, लेकिन किस्मत खराब थी। लोग हमेशा कोशिश करते हैं, लेकिन अब की बार इतनी कोशिश सफल ज़रूर हुई कि अब की बार विपक्ष मजबूत ज़रूर हो गया था सर। धन्यवाद सर, आप जैसे महान व्यक्ति की हमारा प्रणाम, इस हिंदुस्तान के लोगों का प्रणाम सर। लेकिन जो भी ये अच्छा है, माननीय श्री नरेंद्र मोदी अच्छे हैं, दस साल उन्होंने शासन कर लिया, आने वाले कुछ साल और करेंगे सर। लेकिन हमको भी माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यदि हमारे पूर्वज लोग संविधान को लिख कर गए हैं, उनके ही कुछ सांसदों ने कहा था कि हम संविधान बदल देंगे, तो सर बताइए कि अपने पूर्वज लोगों की चीज़ों को बदलने की अगर कोई बात करेगा तो हमारा दिल नहीं दुखेगा।
लेकिन काफ़ी सारे लोग, लेकिन काफ़ी सारे काम हैं सर, मैं क्या क्या गिनाऊं। इसलिए ध्रुव राठी जी, आपका इस हिंदुस्तान की जनता पर प्यार हमेशा बरसते रहे, ये आशीर्वाद हमेशा रहे। धन्यवाद सर, जय हिंद सर। आपका यू आपका अपना पवन भाई आपके सपोर्ट में, आपके स्नेह प्यार में हमेशा आपके साथ है। जब भी आपको इसकी ज़रूरत पड़े, ये चौबीसों घंटे सर आपके साथ हैं। ये हिंदुस्तान की जनता सर आपके साथ है। इस बार भी जय हिंद सर, धन्यवाद।